अब देखिए दोस्तों, ऑडिट में दो तीन पॉइंट्स जो लोगों के दिमाग में चल रहे होंगे या फिर आएंगे कल को कि सर हमने एसेज वाला चैप्टर नहीं करा। सर एसेज क्या होते हैं? एसेज स्टैंडर्ड्स ऑन auditing. तो दोस्त जो भी आपके कोर्स में एसेज के टॉपिक्स हैं, जैसे क्या होता है एस ए पाँच सौ है, एस ए पाँच सौ मतलब एविडेंस का, एविडेंस हम पढ़ चुके हैं, परसुएसिव एविडेंस, कंक्लूसिव एविडेंस, तो चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। ऐसा मत सोचना कि सर आपने तो पढ़ाया नहीं है इससे, एसेज आपको पढ़ा दिए गए हैं जो आपके कोर्स में हैं, बस वहाँ पे हमने एसेज के नाम नहीं लिखे हैं, ठीक है। वो कभी होगा तो मैं डिस्कस कर दूंगा एक बार नाम के अकॉर्डिंग। देखिए बहुत चीज़ें हैं कोर्स में आपके, मतलब अगर मैं स्टैंडर्ड के हिसाब से जाऊँ सिर्फ एसे नहीं है। देखो होते क्या है, देखिए एस ए होते हैं, एस ए ई होते हैं, एस आर ई होते हैं, एस क्यू सी होते हैं, इतने सारे स्टैंडर्ड हैं, ठीक है, जो ऑडिट में आई सी ए आई द्वारा इतने सारी चीज़ें निकाली गई हैं। उसमें से आपका ये पार्ट आया है, इसको मैं पूरा लिख देता हूँ एक बार, स्टैंडर्ड्स ऑन auditing, ठीक है। ये स्टार्ट होते हैं दो सौ से, फिर दो सौ दस, ऐसे ऐसे करते करते फिर तीन सौ एक, तीन सौ एक, तीन सौ तीन, तीन सौ, ठीक है। इसके बाद आते हैं चार सौ एक, फिर आते हैं आपके पाँच सौ, पाँच सौ देखो ऑडिट एविडेंस का है, पाँच सौ, पाँच सौ पाँच, पाँच सौ दस, ऐसे ऐसे छः सौ की सीरीज़ है, सात सौ की सीरीज़ है, आठ सौ की सीरीज़ है। इसमें से आपको कुछ कुछ आपके कोर्स में है, ठीक है, जो कि टॉपिक वाइज हैं सिर्फ। एक सेकंड दोस्तों, एक इम्पोर्टेंट कॉल है। हेलो हेलो हेलो, ठीक है ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। जिसके मन में डाउट आ रहा है कि सर हमने एसेज नहीं पढ़े, तो दोस्तों ऐसे पढ़ लिए हैं, टेंशन ना लेना कि ऐसे आपने नहीं पढ़े हैं, ठीक है। आपको टॉपिक जब आएगा कि ये टॉपिक है, उस टॉपिक पे अगर आपको एसे का नंबर लिखा होगा कोई दिक्कत नहीं, टॉपिक तो लिखा ही होगा ना। मान लो ऑडिट एविडेंस पूछ रहा है, तो ऑडिट एविडेंस का एसे तो पाँच सौ है, लेकिन ऑडिट एविडेंस लिखा हुआ है क्वेश्चन में, तो आप उसको आंसर कर दोगे, उसकी टेंशन ना लो, ठीक है।
अब आ जाते हैं corporate governance पे। देखो, जैसा कि मैंने पहले भी auditing के टाइम पे कहा था और अभी भी बोल देता हूँ दोबारा, क्योंकि एक तरह से हम नया टॉपिक या चैप्टर ही बोल लो वो स्टार्ट कर रहे हैं। अब अगले दो तीन चैप्टर हम ऐसे करेंगे जो ऑडिट से रिलेटेड हैं, ठीक है। वैसे तो corporate governance और auditing एक दूसरे से रिलेटेड पूरे पूरे हैं, बट अभी जो टॉपिक पढ़ेंगे हम कहीं ना कहीं वो auditing से रिलेटेड होंगे, ठीक है। उसके आप अब अगेन यहाँ पे एक बात और आती है जो हमने auditing में पढ़ी थी कि आपके कोर्स में बहुत सी चीज़ें दी ही नहीं हुई, मैं क्या करूँ उसका, हमें कहीं और से उठानी पड़ती है, लेकिन पेपर में आता है इसलिए हमें कहीं और से उठाने पड़ रहा है। एक पॉइंट और है कि सर इतना ज़्यादा दे रखा है, आप इतना पढ़ा रहे हो। मैंने पहले क्लास में भी डिस्कस किया था, फिर से कर देता हूँ। जितना रेलिवेंट पोर्शन है जो आपके पेपर में आता है एज वेल एज उसको सिंप्लीफाई करके हम यहाँ डिस्कस करेंगे। मैं दोबारा बता रहा हूँ, कुछ बच्चों को <coughs> मन में ये हो सकता है डाउट आए या फिर कुछ लोग भूल गए होंगे, इसलिए मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। अगर किसी और बुक से उठाता हूँ तो मान लो इतना कुछ लिखा हुआ है उसमें से और आपके पेपर में इतना सा आता है बस, तो मुझे उसके इर्द गिर्द वाली चीज़ें इतनी पढ़ानी पड़ेंगी आपको, ठीक है। तो वही चीज़ हम आज भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक से। हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो था corporate governance का मीनिंग और रोल क्या है ऑडिटर का corporate governance में। जो थर्ड चैप्टर है du वालों की बुक में, ठीक है, वो ये वो थर्ड चैप्टर पढ़ रहे पढ़ रहे हैं हम। अब देखो corporate governance होता क्या है यार दोस्त, एक बार मोटा मोटा पढ़ लेते हैं। corporate governance में बहुत बड़ी चीज़ है, अगर इसको डीप में समझने लग गए एक एक पॉइंट एक एक चीज़, तो इसमें बहुत टाइम लग जाएगा। तो अगेन हम वैसे ही पढ़ेंगे जितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है समझने के लिए, उस हिसाब से इसको लेके चलेंगे। दूसरी बात मैं बता देता हूँ, पहले लिख देता हूँ फिर आपको बाद में क्या ही मैं कंफ्यूज करूँ। देखो मॉडल्स ऑफ corporate governance में शॉर्ट में लिख देते हैं इसको सीजी, यहाँ पे सीजी, ठीक है। मॉडल्स ऑफ corporate governance हम बाद में अगली क्लास में पढ़ेंगे, इस क्लास में नहीं पढ़ेंगे। इस क्लास में मैं ये चाहता हूँ कि आपका corporate governance वाला जो बेस है, जो लॉजिक है, उसके सारे पॉइंट्स है, छोटे छोटे फीचर्स, एडवांटेजेस वगैरह वो कवर हो जाए, ठीक है, ताकि हमारे आज की क्लास में मोटा मोटा ज़्यादा कोर्स हम कवर कर पाएँ। अदरवाइज़ क्या होगा ना, अगर हम इसमें फंस के रह जाएंगे तो मॉडल्स में ही निकल जाएगा हमारा पूरा टाइम। तो इसलिए वो हम <coughs> नेक्स्ट क्लास में करेंगे। और वो आपकी बुक में देख भी नहीं रखा होगा, जो बुक हमने लगवाई है ना दोस्तों, उस वाले बुक में ये कुछ टॉपिक्स नहीं दे रखे होंगे उतने अच्छे से। उसमें चार चार चैप्टर चार चैप्टर वो एक ही बुक में, एक ही चैप्टर में डाल दिए हैं मिक्स करके। जिनको हमने वाली बुक मंगवा लगवाई थी ना, वो अभी है नहीं यहाँ पे, तो ये तीन चार चैप्टर होंगे, वो आपको नोट से ही करने हैं। वैसे तो मैं प्रेफर करूँगा आप सब चीज़ नोट से ही करें, जो कि हम यहाँ पे आपको <laughs> प्रोवाइड करवा रहे हैं। <coughs> ठीक है, तो मॉडल्स उसमें नहीं होंगे, और भी बहुत चीज़ें हैं जो उसमें नहीं हैं, और जो उसमें दे रखी हैं वो सर आपके du के एग्ज़ाम में नहीं आती हैं। अभी भी डिस्कस करूँगा, टेंशन ना लो। जो मैं करवा रहा हूँ दोस्तों उस पर ध्यान देना, इधर उधर ध्यान मत देना, क्योंकि मैं बहुत सी चीज़ें रिसर्च करके आपके नोट्स बन रहे हैं। जब मैंने आपको बताया चार पांच, चार बुकों से तो नोट्स बन रहे हैं, पांचवा क्या हो गया, पांचवा हो गया इंटरनेट। मान लो आपके बुक्स में है ही नहीं, इधर उधर है ही नहीं, तो मुझे ऑनलाइन जाके उस साइट्स पे या फिर एक्ट खोलना के देखना पड़ता है। उसके बाद आपके नोट्स को मैं उसको उसको भी शॉर्ट में करके लिखता हूँ। ये नोट्स बहुत मेहनत से बन रहे हैं आपके, ईजिली अवेलेबल नहीं होंगी सारी चीज़ें एक ही जगह, आपको किसी एक बुक में हर चीज़ नहीं मिलेगी। ठीक है, चलिए एक बार corporate governance होता क्या है। अब हम जो corporate governance पढ़ेंगे ना, आपको बीच बीच में auditing की याद आएगी कि सबने ये तो ऑडिट में भी पढ़ा था। ठीक है, तो मैं एक बार ओवरऑल समझ लेते हैं corporate governance होता क्या है, उसके बाद आपको थोड़ा थोड़ा डिफरेंस में बताऊंगा चीज़ों में। देखो, कंपनी होती है एक, जी सर होती है। कंपनी का ऑडिट कौन, ऑडिटर होता है एक, यस सर ऑडिटर भी होता है। मैं इसको ऐसे बनाता हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है। अब ये बताओ दोस्त, कंपनी में हमने एक चीज़ पढ़ी थी, internal audit, internal control sorry, auditor का हमने पूरा auditing चैप्टर पढ़ा था पूरा auditing, और अभी हमने एसएस को डिस्कस किए कि बहुत सारे स्टैंडर्ड दे रखे हैं, ठीक है, इनको चलाने के लिए। तो corporate governance में अभी दो मिनट के लिए होल्ड करना, क्योंकि आज के क्लास में ना मुझे आपको शॉर्ट में समझाने के लिए ना बहुत सी चीज़ें करनी पड़ेंगी। देखो पहले मीनिंग समझते हैं, मतलब मतलब समझते हैं, हेडिंग कॉरपोरेट। कॉरपोरेट में बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं, कंपनी, फर्म, आपका एलएलपी, आपका कॉरपोरेशंस, सब आ जाता है इसमें, ठीक है। मेनली लेकिन हम यहाँ पे क्या पढ़ेंगे, अबाउट कंपनी। वैसे तो देखो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कंपनी, फर्म, कॉरपोरेशन, ठीक है, एलएलपी, और भी जो चीज़ें होती हैं छोटे छोटे जो भी एंटिटीज़ होती हैं उन सबको मिला के एक तरह से हमने कॉरपोरेट बोला। लेकिन यहाँ पे हम जनरली क्या पढ़ेंगे, किसके बारे में पढ़ेंगे, कंपनीज के बारे में, ठीक है। कॉरपोरेट का गवर्नेंस, सर गवर्नेंस का मतलब क्या होता है? गवर्नेंस बना है वर्ड गवर्न से, ठीक है।
गवर्न, गवर्न मतलब चलाना, ठीक है, कॉर्पोरेट को चलाना। <coughs> तो corporate governance हम क्या पढ़ने जा रहे हैं कि जो भी कंपनी है, जो फर्म है, एंटिटीज हैं, वो कैसे कैसे चलानी चाहिए, ठीक है, उसमें क्या क्या चीज़ होनी चाहिए, उसके क्या कुछ स्टैंडर्ड्स दे रखे हैं, रूल दे रखे हैं, वो कैसे कैसे होने चाहिए, ठीक है, इतना सही मतलब है। बट उसी को हमें फुल वे में समझना है कि लिखना कैसे है, समझना कैसे है, ठीक है। अब देखो, चलो एक बार पढ़ लेते हैं। यहाँ पहली लाइन में पढ़ना, दूसरी लाइन पढ़ना। Corporate governance provides the guidance to how the company can be directed, controlled, ठीक है, मतलब कैसे चलेगी, डायरेक्ट कैसे होगा, चलनी कैसे चाहिए, कंट्रोल कैसे होनी चाहिए। अब आप सोचोगे सर यही चीज़ तो हमने इंटरनल कंट्रोल में भी पढ़ी थी, याद करो, ठीक है। अब इंटरनल कंट्रोल में जो आपने पढ़ा था वो सिर्फ इसके लिए था। अभी हम पढ़ रहे हैं corporate governance. Corporate governance बहुत ब्रॉड टर्म है, वो कंपनी को भी कवर कर लेती है, ऑडिटर को भी कवर कर लेती है। ये इतनी ब्रॉड टर्म है दोस्तों, समझे? यानी कंपनियों में काम कैसे चलना चाहिए, उसके डायरेक्टर को कैसे काम करना चाहिए, डायरेक्टर ने गलतियां की तो क्या होगा, शेयर होल्डर का फ़ायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा, इन्वेस्टर को उसका पैसा मिल रहा है कि टाइम पे, उसको अपना इंटरेस्ट मिल रहा है नहीं मिल रहा, ठीक है, गवर्नमेंट को टैक्स मिल रहा है नहीं मिल रहा। corporate governance का मतलब पूरी एक एंटिटी कैसी चलनी चाहिए, उसके ऊपर सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस कैसे होने चाहिए। तो corporate governance एक बहुत बड़ा टर्म है, ठीक है। और इंटरनल कंट्रोल सिर्फ एक कंपनी के अंदर हम क्या करते थे, क्योंकि हो सकता है कुछ बच्चों को उनमें डाउट आएगा, इसीलिए मुझे ऐसे करके बताना पड़ा, क्योंकि कहीं ना कहीं ना जो अब आज आप चीज़ें पढ़ेंगे हम लोग <laughs> वो आपको लगेंगे यार हम पहले पढ़ चुके हैं, या तो इंटरनल कंट्रोल में या फिर auditing में, <clears throat> ठीक है दोस्त। तो अब समझ में आया कि corporate governance एक बहुत बड़ी टर्म है कि ओवरऑल कंपनी क्या काम कर, करना चाहिए कंपनी को। जैसे सेबी में लिखा हुआ है कुछ चीज़ें, जो लिस्टेड कंपनी होंगी ना उसके अंदर इतने डायरेक्टर होने चाहिए, इतने चीज़ें होनी चाहिए। अगर मान लो किसी ने गलती की तो एक करोड़ की पेनल्टी है सीधा, हाँ <laughs> यस, ठीक है। तो ऐसे अलग अलग एक्ट दे रखे हैं, नफरा दे रखा है, चलो यहाँ लिख ही देता हूँ मैं। कंपनी के लिए जो लिस्टेड कंपनी है उसके लिए जैसा सेबी दे रखा है, सेबी में बहुत सारी चीज़ें दे रखी हैं कि ये चीज़ करोगे, ये चीज़ ऐसे करनी है, ये चीज़ ऐसे करनी है। और इस ऑडिटर के लिए दे रखा है हमारे इंडिया में N F R A, N F R A में दे रखा है कि इतने लोगों का ऑडिट करना है, ऐसे ऑडिट करना है, अगर गलत हो गया तो तुम्हारे पे ये पेनल्टी लग सकती है, ये पेनल्टी लग सकती है, ठीक है। तो कंपनी में क्या लग गया सेबी, ऑडिटर पे क्या लग गया नफरा। ये दोनों चीज़ हम बाद में पढ़ेंगे, अभी मुझे आपको डिस्कशन, मतलब हमारा डिस्कशन चल रहा है corporate governance का, एक ओवरऑल कंपनी को क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए, कुछ सेट ऑफ रूल्स हैं, रेगुलेशंस बनी हुई हैं, ठीक है, और उसी अकॉर्डिंग कंपनी को काम करना चाहिए। अगर वो नहीं करेगी तो क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, पेनल्टीज लग सकती हैं, ब्ला ब्ला ब्ला। अब चलिए, ठीक है, अब इतना ही है corporate governance में। इसके मैं अंदर जाऊंगा तो फिर बहुत ज़्यादा डीप जाना पड़ेगा। आपके कोर्स में इतना ही है, आपको इतना ही लिखना है, ठीक है दोस्तों। रही बात मॉडल्स की, मॉडल्स में मैं पहले बता देता हूँ, ये हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे क्योंकि इससे बहुत टाइम जाएगा हमारा, और जब तक ये पूरा समझ में नहीं आ जाता तब तक मॉडल्स समझने में दिक्कत होगी, क्योंकि कई बार क्या होता है लोग करवा देते हैं मॉडल्स को और वो बाद में दिक्कत कर जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता आगे का, आगे के जो टॉपिक्स होते हैं, ठीक है। चलो अब स्टार्टिंग से पढ़ लेते हैं। It is about promoting fairness, transparency and accountability. Corporate governance अगर सही होगा तो अकाउंट्स या फिर आपके बिजनेस फेयर रहेगा, ट्रांसपेरेंट रहेगा, यानी सब कुछ सामने ही रहेगा। जैसे आ, ये नहीं है कि कोई इन्फॉर्मेशन छुपाई गई। जैसे आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हो तो उसमें ट्रांसपेरेंसी रहती है, उस प्रोडक्ट के बारे में उसके इंग्रेडिएंट सब कुछ लिखे रहते हैं ना वहाँ पे कि इसमें ये डला है, ये डला है, ये डला है, ठीक है। जैसे च्यवनप्राश खरीद लिया आपने, च्यवनप्राश में आप पीछे देखोगे तो सब कुछ लिखा रहेगा उसके। मैगी खरीद लिया आपने, मैगी में पीछे लिखा रहेगा इसमें आटा कितना है, शुगर कितना है, ये कितना है, वो कितना है। तो ट्रांसपेरेंट है ना वो, यानी सब कुछ आपके सामने, आपको पता है कि हाँ इसमें ये ये चीज़ें हैं। ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, जिम्मेदारी, ठीक है, ये हमने पहले भी पढ़ा हुआ है वर्ड, तो ये इसके प्रिंसिपल भी हैं। <coughs> आगे पढ़ेंगे, फिर से बोल रहा हूँ मैं। तो आज का टॉपिक थोड़ा ऐसे ही रहेगा, आपको जर्नल लगेगा और आपको ऐसा लगेगा आप पढ़ चुके हो, बट दोस्तों यहाँ पर डिफरेंस ध्यान रखना, ये ना ऑडिट है ना फिर आ, क्या बोलते हैं, ये इंटरनल कंट्रोल है, ये उनसे भी बहुत ऊपर है, ठीक है। चलो आगे, corporate governance provides guidance as how how the company can be directed. ऐसी गाइडेंस प्रोवाइड करता है कि कंपनी को, कंपनी डायरेक्ट कैसे होगी, चलेगी कैसे, ठीक है, कंपनी चलेगी कैसे, सच दैट इस तरीके से कंपनी चले ताकि वो अपने सारे गोल्स ऑब्जेक्टिव को सही मैनर में और वैल्यू में बेनिफिशियल हो, किसको, स्टेक होल्डर को। अब दोस्तों स्टेक होल्डर हमने पढ़े थे, स्टेक होल्डर का होता क्या है, तो होता है शेयर होल्डर, एक होता है stake holder. Share holder stake holder का एक पार्ट है। स्टेक होल्डर क्या होते हैं सर? स्टेक होल्डर वो होते हैं जो कंपनी से रिलेटेड होते हैं, हो सकता है डायरेक्टली रिलेटेड भी हो। जैसे कंपनी से डायरेक्टली रिलेटेड कौन होते हैं? कंपनी के शेयर होल्डर कंपनी के ही होते हैं, कंपनी के डायरेक्टर वो भी कंपनी के होते हैं, एम्प्लॉय वो भी कंपनी के होते हैं, ठीक है। इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट स्टेक होल्डर कौन सा होता है? गवर्नमेंट। गवर्नमेंट कंपनी की तो नहीं होती, लेकिन गवर्नमेंट को कंपनी से टैक्स तो चाहिए होता है ना, ठीक है, तो वो इनडायरेक्ट स्टेक होल्डर हुई। इन्वेस्टर, इन्वेस्टर तो इन्वेस्ट करते हैं, सिर्फ कंपनी में पैसा लगाते हैं, तो वो बाहर के बंदे सिर्फ कंपनी में पैसा लगाया उन्होंने, तो वो भी क्या हुआ, स्टेक होल्डर, ठीक है। सोसाइटी भी एक स्टेक होल्डर होती है वैसे तो, गवर्नमेंट भी स्टेक होल्डर होती है, क्योंकि सरकार, सरकार को जब कहीं भी गलती लगेगी तो कंपनी को, ठीक है, इन्वेस्टिगेशन करा सकती है, पेनल्टी लगा सकती है। तो ये सारे जो लोग हैं वो स्टेक होल्डर कहलाएंगे आपके, ठीक है। तो ऐसा काम करे कंपनी जो ट्रांसपेरेंट हो, फेयर हो, जो ऐसी गाइडेंस हो, ऐसे तरीके से चले कंपनी ताकि स्टेक होल्डर का फायदा हो, उसकी वैल्यू इंक्रीज हो, ठीक है। ये है आपका corporate governance. प्लस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, देखो इसमें स्टेक होल्डर का मतलब हमने पहले पढ़ा हुआ था, लेकिन इसकी डेफिनेशन कभी भी आएगी तो स्टेक होल्डर आपको लिखना पड़ेगा। Stake holder in this sense would include board of director हो गया, मैनेजमेंट हो गया, शेयर होल्डर हो गए, कस्टमर हो गए, एम्प्लॉय हो गया, सोसाइटी हो गई। यहाँ पे आप गवर्नमेंट भी लिख सकते हो, गवर्नमेंट लिख सकते हो आप, ठीक है। अब गवर्नमेंट क्या चाहती है आपसे, सोसाइटी चलो आ गया, ठीक, गवर्नमेंट भी आ सकता है यहाँ पे वर्ड, गवर्नमेंट आपसे टैक्स कलेक्ट करती है। दोस्तों ये हो गया आपका corporate governance का मीनिंग। दोबारा बता रहा हूँ, तिबारा बता रहा हूँ, चारा बता रहा हूँ, मॉडल्स हम बाद में करेंगे, ध्यान रखना। मैंने लिखा हुआ है models of corporate governance in next class, ठीक है। आपको जब भी corporate governance का क्वेश्चन आएगा, वैसे नहीं भी आएगा, सिर्फ प्रिंसिपल आएंगे या फिर सिर्फ एडवांटेजेस भी आएंगे इसके, जो भी हम आगे पढ़ने वाले हैं, आपको लिखना है एक बार इसकी डेफिनेशन को जरूर, ठीक है। डेफिनेशन में क्या क्या याद रखना है वो मैंने आपको हाईलाइट करा दिए हैं। डेफिनेशन में इसका मीनिंग लिखना है, साथ में स्टेक होल्डर कौन कौन होते हैं ये लिखना है। चलिए, Scope ऑफ corporate governance. अब देखो इसका मैं देखता हूँ, इसमें ना एक चीज़ हमने लिखी हुई है, आज मैं बीच बीच में बुक भी रेफर करूँगा। मेरे पास आपकी जो du की बुक है मुझे वो भी रेफ़र करनी पड़ेगी ताकि आप लोगों को मैं बता पाऊँ कि कौन सी चीज़ें कहाँ मिलेंगी और कौन सी चीज़ें आपकी बुक में नहीं दे रखी। du की बुक मैं अपने फ़ोन में खोल लेता हूँ यार, चलिए जब काम आएगा तब खोलेंगे। देखिए Scope पूछ लिया या फिर प्रिंसिपल ठीक है, Scope, प्रिंसिपल, और एक आपके बुक में और क्वेश्चन आता है पेपर में, या फिर आप समझ लीजिए की फैक्टर, इनमें से कोई भी चीज़ आएगी, ठीक है, Scope, प्रिंसिपल, की फैक्टर आपको ये लिखना है, ठीक है, corporate governance के केस में सिंपल है। तो ध्यान रखना, कई बार पेपर में अगर मान लो प्रिंसिपल लिखा हुआ आ जाएगा तो आपको सर आपने तो कराया नहीं था प्रिंसिपल, <coughs> की फैक्टर लिखा हुआ आ जाएगा, आपको सर आपने तो की फैक्टर ही नहीं कराया। तो याद रखना, लिख लो ना अपनी <laughs> बुक में कहीं पे भी कि ये तीनों में से कुछ भी पूछेगा तो आपको यही लिखना है, ठीक है। अब भैया क्या क्या होते हैं प्रिंसिपल या फिर की फैक्टर या फिर Scope? अकाउंटेबिलिटी, corporate governance यानी कंपनी में गवर्नेंस ऐसी होनी चाहिए कि बंदों की, लोगों की, एम्प्लॉय की, मैनेजमेंट की अकाउंटेबिलिटी रहे, फॉर्म रहे कि इस डायरेक्टर को ये काम करना, अगर ये नहीं हुआ तो इस पर पेनल्टी लगेगी या फिर इस पर कोई ना कोई जुर्माना लग जाएगा, ठीक है। Accountability mean situation which is in which any person responsible, ठीक है, any person responsible and need to give satisfactory reason for anything wrong. मतलब अगर कुछ भी गलत हो जाए तो उसके पास रीजन होना चाहिए कि हाँ सर ये गलती हुई थी। जैसे डायरेक्टर को साइन करने थे, मैंने अभी एग्जांपल लिया था स्टार्टिंग में, किस पे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे, क्या दो डायरेक्टर के साइन होने थे, एक डायरेक्टर उस टाइम नहीं कर पाया, तो क्या बोलेगा, सर मेरी तबीयत ख़राब थी और मैं हॉस्पिटल में था, तो जेन्युइन रीज़न है ना, तो सेटिस्फैक्टरी रीज़न होना चाहिए। ऐसे नहीं कि वो बोल देगा हाँ सर मैं कहीं गया हुआ था, ये था वो था, छोटा मोटा रीज़न नहीं, सेटिस्फैक्टरी रीज़न, जो जेन्युइन रीज़न होगा तभी माना जाएगा। इसका पॉइंट ये है। फेयरनेस, फेयरनेस क्या होता है देखो दोस्तों, कि ऐसा नहीं है कि किसी एक को ज़्यादा दे दिया आपने, किसी एक पे कम ध्यान दिया, ठीक है। जैसे जो हमारा ये पॉइंट कहता है कि शेयर होल्डर्स हैं, शेयर होल्डर्स कोई बड़े शेयर होल्डर भी होते हैं, कोई छोटे शेयर होल्डर भी होते हैं। तो बड़े शेयर होल्डर को तो हम ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, उनको टाइम पे स्टेटमेंट मिल जाती हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट की कॉपी उनके घर पर टाइम पे पहुंच जाती है जब भी हमारा ईयर ख़त्म होता है, ठीक है, या कोई और उनको कुछ चाहिए होता है, इन्फॉर्मेशन चाहिए होता है, तुरंत मिल जाती है। लेकिन ये छोटे शेयर होल्डर हैं जिनके पास दो, दस, चार शेयर होल्डर हैं, उनको तो यार कुछ मिलता ही नहीं उनको टाइम पे, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना, सब कुछ फेयर रहना चाहिए, सबको बराबर का हक होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे सीजी का मतलब है corporate governance, ठीक है। कहीं यहाँ पे सीजी, वो पहले जो हमने पढ़ा था ना auditing में, सीजी का मतलब पढ़ा था हमने यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट, यहाँ पे सीजी का मतलब हम corporate governance लेके चलेंगे, ठीक है, ध्यान रखना दोस्त। Corporate governance treat all the share holder equally, ठीक है, इंक्लूडिंग माइनॉरिटीज। माइनॉरिटीज क्या होते हैं? जिनके पास कम शेयर होते हैं, छोटे शेयर होते हैं, माइनर शेयर होते हैं, ठीक है।
Who has small part of the company of ownership provides effective redressal for violation, that is customer care. Effective redressal for violation, अगर कोई गलतियां हुई, कोई जानबूझ के वायलेशन हुई, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन को वायलेट हो गया, वायलेट कर दिया किसी ने, <coughs> तो उसका रिड्रेसल इफेक्टिव होना चाहिए। यानी उस गलती को ऊपर जो भी पेनल्टी है या जो भी उस बंदे के ऊपर आ, क्या बोलते हैं उसको इंस्ट्रक्शन दी जाएंगी कि आगे से मत करियो, ध्यान रखियो, ऐसे तो ऐसे, ऐसे करना है, ऐसे करना है। जैसे आप कस्टमर केयर पर फ़ोन करते हो, आपको फ़ोन में कुछ दिक्कत आती है, आप कस्टमर केयर पर फ़ोन करते हो, सर ऐसी ऐसी बात हो गई है, ये ख़राब है वो ख़राब है, तो वो कस्टमर केयर वाला क्या बोलेगा कि आप हमारे पास वाले कस्टमर सेंटर में चले जाओ, ठीक है, कस्टमर केयर में, वहाँ पे आप दिखवा देना, वो आपका फ़ोन ठीक कर देंगे। उसने भी सही गाइडेंस दी, आप कस्टमर केयर पे गए, उसके हाँ, जो भी मोबाइल, जो भी ब्रांड का मोबाइल होगा, उसके आप कस्टमर केयर पे गए, वहाँ पे आप गए, वहाँ पे आपका फ़ोन भी उन्होंने आराम से सही तरीके से ठीक करके आपको दे दिया, क्योंकि आपका फ़ोन विद इन द वारंटी था। ठीक है, तो यानी सब कुछ क्या हुआ, इफेक्टिवली इफेक्टिवली हो गया। मान लो आप वहाँ जाते, वो कहता कि सर ये तो हमारे उसमें कवर ही नहीं है, आपका ये मदरबोर्ड मदरबोर्ड ख़राब हो गया, ये तो कवर ही नहीं है हमारे उसमें वारंटी में, ख़राब हो गया तो ख़राब हो गया सर, नया डलवाइए सर, उसके पैसे लगेंगे, इतने हज़ार रुपये लगेंगे, उतने हज़ार रुपये लगेंगे। तो वो क्या हुआ, वो इफेक्टिव नहीं हुआ ना। तो आपका जो भी गलतियां हैं, वायलेशन है, वो ठीक करने के लिए इफेक्टिव कंट्रोल होना चाहिए आपका, तभी ये सब चीज़ें होंगी, तभी आपकी फेयरनेस होगी। ठीक है, देखो ये वर्ड तो बहुत ईजी हैं, लेकिन मैं ये चीज़ें इसलिए हाईलाइट करवा रहा हूँ क्योंकि इन वर्ड्स को आपने पहले भी पढ़ा है, प्लस ये वर्ड जब आप पेपर में लिखते हो ना दोस्त, तो आप भूल जाते हो कि लिखना क्या है। आपने फेयरनेस, आपको हेडिंग तो याद आ गई, लेकिन आप लिख नहीं पाओगे अनटिल अनलेस आपको ये चीज़ें नहीं पता होंगी कि शेयर होल्डर को इक्वली ट्रीट करना है, आपका जो भी वॉयलेशन हुआ है उसका जो रिड्रेसल होगा वो इफेक्टिव होना चाहिए। ये आपको पेपर में जल्दी से याद नहीं आता, इसलिए मैं बार बार चीज़ें मार्क करवाता हूँ, अदरवाइज ये जो टॉपिक है बहुत ईजी है। ट्रांसपेरेंसी जैसे हमने पहले पढ़ा कि सब कुछ डिस्क्लोज होना चाहिए, सामने होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई चीज़ छुपा के रखे। ट्रांसपेरेंट, शीशा होता है ना, शीशा, शीशा जो शीशा आगे पीछे देख सकते हो कितना ट्रांसपेरेंट होता है कि आपने यहाँ से देखा आपको सामने से दिख रहा है, यानी ट्रांसपेरेंट होनी कोई कोई चीज़ सामने से दिखनी चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई चीज़ आप छुपा लो। Corporate governance, governance makes ensure timely accurate disclosure on all material matter of the company including the financial situation, performance, ownership. जो भी चीज़ें हैं, फाइनेंशियल है, ओनरशिप है, परफॉर्मेंस है, वो सब कुछ टाइमली डिस्क्लोज करनी चाहिए। मान लो डायरेक्टर चेंज हो गया कंपनी में, दो डायरेक्टर नए आ गए, तो सबको पता होना चाहिए कि हाँ भाई दो डायरेक्टर कंपनी में नए आ गए हैं। वैसे तो उसका प्रॉपर फॉर्म भरा जाता है जब डायरेक्टर चेंज होता है, मैं आपको सिर्फ नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। प्रॉपर फॉर्म भरा भरा जाता है, फॉर्म ट्वेल्व है, ठीक है, आरओसी का।
या फिर कंपनी मान लो नई नई फैक्ट्री डाल रही है कंपनी, ठीक है, तो ये भी डिस्क्लोज होनी चाहिए। सर ये कहाँ डिस्क्लोज होती है? ये होता है आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, जो नोट्स टू अकाउंट बनते हैं ना, वहाँ पे एडिशनल चीज़ें लिखी जाती हैं। सर नोट्स टू अकाउंट क्या होते हैं, कुछ बच्चों को नहीं पता होगा। जैसे बैलेंस शीट बन गई, पी एंड एल बन गया, कैश फ्लो बन गया, तो उसके नीचे ना पी एंड एल के नीचे जो आप बनाते हो ना लेजर्स बनाते हो, हर एक छोटे, जैसे मान लो डेटर का लेजर बना दिया छोटा सा, ठीक है, तो वो जो सारे लेजर्स होते हैं ना, उन सबके बाद आपके वो बनती हैं पॉलिसीज, कंपनी में क्या क्या हुआ है, मोटी मोटी चीज़ें सारे उसमें लिखनी पड़ती हैं, डायरेक्टर चेंज जो है वो सब, ये सब भी जो कंपनी बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं ना, वो सबको डिस्क्लोज होती हैं, ठीक है। तो सब कुछ क्या होना चाहिए आपका, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट हर चीज़ को, चाहे फाइनेंशियल हो चाहे ऑनरशिप हो। देखो ऑनरशिप मान लो शेयर चेंज हो गए, ए ने ज़्यादा शेयर खरीद लिया मिस्टर ए ने कंपनी के, तो वो भी डिस्क्लोज होने चाहिए। वैसे डिस्क्लोज होती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जब फाइल होता है तो, और उसी के साइड पे जब बैलेंस शीट वगैरह पीएनएल फाइल होती है ना, तो ये सब कुछ आपको दिखाना ही पड़ता है वहाँ पे। इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस बताने की जरूरत नहीं है। corporate governance ऐसे रूल्स प्रोसीजर स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है जो कि कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड करे, यानी आप किसी के बायस में रह के, किसी के आ, जैसा होता है ना कि मैंने आपको पहले एग्जांपल लिया था auditing में कि किसी के दबाव में आके आप काम ना करो कि हाँ भाई वो तो मेरा दोस्त की कंपनी है तो मैं उसका ऑडिट सही से ना करूँ। ऐसे ही यहाँ पे भी डायरेक्टर को ऐसे काम करना है कि ऐसा नहीं है कि डायरेक्टर को कुछ भी कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है तो उसने अपने दोस्त से बोल दिया। क्या होता है कॉन्ट्रैक्ट है, मान लो आ, मुझे कोई चीज़ खरीदनी है, मशीन खरीदनी है कंपनी को। अब मशीन खरीदने के लिए ना कभी कभी डायरेक्टर की भी ऑथराइजेशन चाहिए होती है, एक अमाउंट से ज़्यादा जब होता है, तब डायरेक्टर ने क्या किया कि ना अपने कम, उसका कोई दोस्त था या फिर भाई था, उसकी कंपनी से मशीन मंगवा ली। दस लाख की मशीन उसने बारह लाख की खरीदवा दी अपनी कंपनी को, ठीक है। और कोई और डिसीजन लेना था, वो डिसीजन ले लिया किसी के दबाव में रह के, चाहे वो इमोशनली हो चाहे वो किसी ने ज़बरदस्ती किया हो। तो कहने का मतलब ये है आपका मोटा मोटा कि इंडिपेंडेंट होना चाहिए विदाउट एनी बायसनेस, ठीक है, वो चाहे पर्सनल हो चाहे प्रोफेशनल हो। यानी कि मान लो वो दो लाख का फ़ायदा वो डायरेक्टर खुद खुद ले लेगा, एक लाख खुद ले लेगा, एक एक्स्ट्रा बेनिफिट अपने भाई को दे देगा जिसकी कंपनी से उसने मशीनें खरीदी है। तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तीसरा है कंप्लायंस विद रूल्स, जो भी रूल्स रेगुलेशन उस कंपनी पर लग रहे हैं उन सबका कंप्लायंस होना चाहिए, मतलब वो सारे रूल्स रेगुलेशन फॉलो होने चाहिए। जैसे हमने पढ़ा था, मान लो कंपनी पे क्या रूल्स अप्लाई हो सकते हैं, किस चीज़ के रूल्स अप्लाई हो सकते हैं, इनकम टैक्स अप्लाई होगा, कंपनीज एक्ट अप्लाई होगा, तो इन दोनों के रूल्स हो सकता है जब कंपनी लिस्टेड हो तो सेबी भी अप्लाई, सेबी भी देखो लिस्टेड कंपनी में सेबी के रूल्स भी अप्लाइड होते हैं, तो ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशन अप्लाई करने चाहिए। तो ये सारे क्या हो गए आपके भैया, प्रिंसिपल्स हो गए। नेक्स्ट है importance of corporate governance. Importance में देखो क्या होता है यार, अगर सब कुछ काम ईमानदारी से होगा, तरीके से होगा, सही तरीके से होगा, तो देखो क्या क्या चीज़ें होंगी। ईमानदारी बढ़ेगी, ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी, फॉरेन कैपिटल आएगा, एक्सेस ऑफ फॉरेन कैपिटल। जब कंपनी बड़ी बन जाती है ना तो होता क्या है, बाहर के बंदे भी आपकी कंपनी में आके इन्वेस्ट करेंगे। आप इतना अच्छा काम करोगे, आपकी गवर्नेंस रिपोर्ट आएगी या फिर आपकी ऑडिट रिपोर्ट होगी, उसमें लिखा होगा कि कंपनी ने बहुत बढ़िया काम किया है, आपकी ग्रोथ रेट दिखेगी, मार्केट में आपका नाम चलेगा, तो बाहर के लोग भी आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो जानते हैं कि आपकी कंपनी का corporate governance बढ़िया है, आपकी कंपनी का मैनेजर बढ़िया है, डायरेक्टर बढ़िया है, वो अच्छे से काम कर रहे हैं, कंपनी को ग्रोथ की तरफ ले जा रहे हैं, उनके आगे आने वाले प्लान्स बहुत अच्छे हैं। ठीक है, तो वो सब देख के, यानी corporate governance ओवरऑल कंपनी काम सब कुछ सही से कर रही है, ये सब देखे बाहर के लोग आपकी कंपनी में कैपिटल डाल सकते हैं, यानी पैसा डाल सकते हैं। प्रोटेक्शन ऑफ इन्वेस्टर, सही से काम होगा, सही रूल्स एंड रेगुलेशन से होगा, तो जो इन्वेस्टर है उसको भी प्रोटेक्शन मिलेगी। सर इन्वेस्टर को प्रोटेक्शन कैसे मिलेगी? मतलब देखो गवर्नेंस में हमने पढ़ा था ना, सब कुछ ट्रांसपेरेंट होगा, ट्रांसपेरेंसी पढ़ी थी। अगर ट्रांसपेरेंसी में इन्वेस्टर को पता चल गया कि इस साल तो कंपनी को लॉस हुआ है, तो क्या उसे अपना पैसा निकाल लेना चाहिए वापस कि नहीं निकाल लेना चाहिए? उसको पता चल जाएगा ना फाइनेंशियल स्टेटमेंट देख के कि कंपनी ग्रोथ में जा रही है कि नहीं जा रही, तो उसी हिसाब से वो पैसा लगाया लगाएगा या फिर पैसा वापस निकाल लेगा या फिर और लगा देगा। उसे लगेगा कि हाँ भाई सब कुछ काम ठीक हो रहा है तो वो और लगा देगा पैसा। ठीक है। Fairness of financial reporting and accountability, सही से काम करोगे तो फेयरनेस रहेगी और अकाउंटेबिलिटी बनी रहेगी, जिनके ऊपर भी जो भी जिम्मेदारी है। Improve share holders communication, increase goodwill and market reputation. वही जो मैंने बताया कि corporate governance सही रहेगा तो आपकी मार्केट में वैल्यू बढ़ेगी कि हाँ भाई इस कंपनी का काम सही है। ठीक है, जैसा होता है ना, मान लो कोई ब्रांड ले लो, जैसे फ़ैन है, फ़ैन आपने सुना होगा खैतान का फ़ैन अच्छा होता है, ठीक है, तो लोग खैतान का फ़ैन नाम के ऊपर ही ले लेते हैं, ब्रांड वैल्यू इतनी बढ़िया बन जाती है, उसकी गुडविल इतनी अच्छी बन जाती है कि नाम से ले लेते हो। जैसे सैमसंग का फ़ोन है या फिर एप्पल का फ़ोन है, ये नाम से ही बिक जाते हैं, इनकी ऐड कम भी होंगी तो भी बिकेंगी। ठीक है, फेरारी, BMW, इनकी आपने कभी ऐड देखी है? ऐड नहीं देखी ना, इनके नाम से बिकते कि हाँ भाई अगर ये गाड़ी है तो इसमें हर चीज़ अच्छे से होगी, सस्पेंशन अच्छा होगा, ड्राइविंग स्किल्स, ड्राइविंग का आपको पूरा का पूरा उसका क्या बोलते हैं बैलेंस अच्छा होगा गाड़ी का, लुक अच्छी होगी। ठीक है, तो आपकी गुडविल भी बनती है आपका अगर कॉर्पोरेट का गवर्नेंस अच्छा होगा तो। एनहांस कंपनी वैल्यूएशन, मार्केट में वैल्यू भी तो बढ़ेगी। आप देखते हो ना शेयर बढ़ जाता है, ठीक है, कंपनी अच्छा काम करती है तो उसका शेयर बढ़ता रहता है, ठीक है। जैसे अभी टाटा का, टाटा का कौन सा आया, टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स बहुत अभी अच्छा काम कर रही है, तो इसके शेयर बढ़ने ही बढ़ने हैं, लोगों को पता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसकी अच्छी गाड़ियाँ आने वाली हैं अगले एक दो सालों में, उसके जो प्रोजेक्ट हैं, जो गाड़ियों के जो प्रोटोटाइप आते हैं ना, वो अच्छे आ रहे हैं, तो टाटा मोटर्स के शेयर ऑटोमेटिकली बढ़ रहे हैं, क्योंकि पता है कि आगे वो अच्छा काम करने वाली है और पीछे भी उसने अच्छा काम किया है। Importance हो गया।